Hello friends, welcome to our YouTube channel Asan Raah 4 you.
ओम गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे 23 नवंबर मंगलवार गणेश संकष्टी चतुर्थी पूजा विधि व्रत कथा और साथ ही जानेंगे चंद्रोदय शुभ मुहूर्त के बारे में, इसलिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और साथ ही फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Margshirsh मास के कृष्ण पक्ष में आने वाली संकष्टी चतुर्थी को गणाधिप संकष्टी चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन गणेश जी के निमित्त व्रत रखने का विधान है। मान्यता है कि चतुर्थी तिथि के दिन गणेश जी की पूजा करने से शुभ फल प्राप्त होते हैं। जो व्यक्ति चतुर्थी का व्रत कर गणेश जी की पूजा करता है तो उसे जीवन में यश, कीर्ति और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। तो आइए जानते हैं Margshirsh मास में कृष्ण पक्ष की संकष्टी चतुर्थी का व्रत कब रखा जाएगा। आइए जान लेते हैं गणाधिप संकष्टी चतुर्थी शुभ मुहूर्त के बारे में। गणाधिप संकष्टी चतुर्थी व्रत तिथि होगी 23 नवंबर मंगलवार को। चतुर्थी तिथि प्रारंभ होगी 22 नवंबर रात्रि दस बजकर छब्बीस मिनट पर। चतुर्थी तिथि समाप्त होगी 24 नवंबर बुधवार मध्य रात्रि बारह बजकर पचपन मिनट पर। संकष्टी के दिन चंद्रोदय का मुहूर्त होगा 23 नवंबर रात्रि आठ बजकर छब्बीस मिनट पर। आइए जान लेते हैं संकष्टी चतुर्थी पूजा विधि के बारे में। गणेश जी को बल, बुद्धि और विवेक के देवता माना गया है। वे अपने भक्तों को हर विघ्न, बाधा और दुख से दूर रखते हैं। शास्त्रों में संकष्टी चतुर्थी का अर्थ संकटों को हरने वाली चतुर्थी से ही है। सबसे पहले जो लोग गणाधिप संकष्टी चतुर्थी का व्रत रखते हैं उन्हें ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि करना चाहिए। इसके बाद हाथ में जल, अक्षत और फूल लेकर व्रत का संकल्प लेना चाहिए। अब पूजा स्थल पर एक चौकी में गणेश जी की प्रतिमा स्थापित कर उनका पूजन करें। सभी पूजन सामग्री के साथ ही गणेश जी को दुर्वा जरूर चढ़ाएं और लड्डुओं का भोग भी जरूर लगाएं। व्रत कथा सुने, पूजा में गणेश जी के मंत्रों का जाप कर आरती करें और रात में जब चंद्रमा उदय हो जाए तो शुभ मुहूर्त में जल से अर्घ देकर उपवास पूरा करें। आइए जान लेते हैं चतुर्थी चंद्रोदय पूजन के बारे में। चतुर्थी के दिन चंद्र पूजन का खास महत्व है। चतुर्थी के दिन शाम चंद्रोदय के समय व्रतधारी को चंद्र पूजन की तैयारी करनी चाहिए। मान्यता है कि चतुर्थी के चांद को सीधे न देखते हुए जल की छाया में ही इसके दर्शन करने चाहिए या फिर नीचे देखते हुए चंद्रमा को जल का अर्घ देना चाहिए। चंद्रमा को अर्घ देने के बाद धूप दीप कर तिल व गुड़ भगवान चंद्रदेव को अर्पित कर उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। चलिए बात करते हैं इसकी व्रत कथा के बारे में। एक बार नदी किनारे भगवान शिव पार्वती बैठे थे, तभी माता पार्वती को चौपर खेलने का मन हुआ। वहाँ कोई तीसरा व्यक्ति न होने के कारण खेल में निर्णायक की भूमिका निभाने वाला कोई न था, इसलिए भगवान शिव और माता पार्वती ने मिट्टी की एक मूर्ति बनाकर उसमें जान डाल दी। दोनों ने मिट्टी से बने बालक से खेल को अच्छी तरह देखकर बताने को कहा कि कौन जीता। खेल में माँ पार्वती ने महादेव को मात दी, किंतु भूल से बालक ने महादेव को जीता हुआ घोषित कर दिया, जिससे माँ क्रोधित हो गई।
गुस्से में माँ पार्वती ने बालक को श्राप दे दिया कि वो लंगड़ा हो जाए। बालक ने अपनी गलती के लिए लगातार माफी मांगी तो माता का दिल पसीज गया और बोली कि श्राप वापस तो नहीं हो सकता, लेकिन उन्होंने बालक को श्राप मुक्ति का उपाय बताया। बालक ने पूरे विधान से व्रत किया और सच्चे मन से भगवान गणेश की पूजा अर्चना की। प्रसन्न होकर गणेश जी ने उन्हें श्राप मुक्त किया। इस तरह मान्यता है कि जो भी चतुर्थी तिथि को व्रत का उपवास करता है तो श्री गणेश जी उसकी सभी इच्छाओं को पूरा करते हैं।